जय श्री राधे राधे। मित्रों, मैं प्रमोद शुक्ला। अपने पितरों के निमित्त जो अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुरूप शास्त्र विधि से श्रद्धा पूर्वक श्राद्ध करता है, उसके सकल मनोरथ सिद्ध होते हैं और वह व्यक्ति धन धान्य से सुखी रहता है और उसके परिवार में शांति बनी रहती है, कलह कभी नहीं होती और घर परिवार, व्यवसाय तथा आजीविका में हमेशा उन्नति होती रहती है। पितृपक्ष में पितरों का श्राद्ध करने में ब्राह्मणों को भोजन करवाना सबसे जरूरी माना गया है। श्राद्ध पक्ष में दोपहर के वक्त पितरों के निमित्त अन्नदान करके ब्राह्मणों को भोजन करवाने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। आज हम इसी विषय पर बात करेंगे कि ब्राह्मणों का भोजन कितनी सावधानी से बनाना चाहिए और कितनी सावधानी से परोसना चाहिए, भोजन में क्या चीज़ नहीं मिलानी चाहिए और क्या चीज़ मिलानी चाहिए, इस विषय में आज हम आपको जानकारी देंगे। भोजन बनाने के लिए उपस्थित अन्न अत्यंत मधुर भोजनकर्ता की इच्छा के अनुसार होना चाहिए। पात्रों में भोजन रखकर श्राद्धकर्ता को अत्यंत सुंदर एवं मधुर वाणी से कहना चाहिए कि हे ब्राह्मण देव, अब आप भोजन भोजन को बनाते समय लहसुन, गाजर, प्याज और दही मिला हुआ आटे का प्रयोग बिल्कुल ना करें, क्योंकि श्राद्ध के भोजन में रसदार व गंधयुक्त बिल्कुल निषिद्ध माना गया है।
ग्रहण करें।
इससे श्राद्ध कर्म भी निषिद्ध हो जाता है। और ब्राह्मणों को भी चाहिए कि जब भोजन उनके सामने आए तो मौन होकर शांति प्रिय सुखपूर्वक इच्छा अनुसार शांति से भोजन करना चाहिए। इससे पितृदेव प्रसन्न होते हैं। सिर में पगड़ी बांधकर दक्षिण मुख बैठकर भोजन कतई न करें, ऐसा भोजन राक्षसों को प्राप्त होता है। और एक बात का अवश्य ध्यान दें, भोजन करते वक्त ब्राह्मणों को रजस्वला स्त्री की दृष्टि बिल्कुल ना पड़े। होम, दान, ब्राह्मण भोजन, देवकर्म और पितृकर्म में यदि ऐसा होता है तो वह कर्म निष्फल माना जाता है। वायु पुराण में ये भी बताया गया है कि श्राद्ध कर्म में जूठे बचे हुए भोजन को किसी को नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से भोजन पितरों तक नहीं पहुंचता है।
तो मित्रों, ये छोटी सी जानकारी आपको अगर अच्छी लगी हुई हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।